ओके अब देखो यहाँ पे इस इस वेरिएबल में मेरे पास पूरा का पूरा पी टैग आया है। अगर मुझे लेट सपोज़ फ़िलहाल एक सेकंड के लिए जावास्क्रिप्ट को छोड़ के जावास्क्रिप्ट को छोड़ के मैं अगर काम करूँ, अगर मुझे यहाँ पे क्लास अप्लाई करनी होगी तो क्लास मैं इसी पी टैग के अंदर ही करूँगा ना। इस पी टैग से बाहर तो कहीं क्लास अप्लाई नहीं करूँगा। अगर मुझे क्लास इस पी टैग पर लगानी है तो यहाँ पर ही मैं क्लास अप्लाई करूँगा। यहाँ पर इस तरह से मैं क्लास अप्लाई करूँगा और यहाँ पे अपनी क्लास का नाम दूँगा। यहाँ पे मैं अपनी क्लास का नाम दूँगा और जहाँ पे मेरी क्लास ये ओके मेरे शायद क्लास की स्पेलिंग गलत है टेस्टिंग का मैंने टी नहीं दिया, अब सही है। अब देखो, यहाँ पर ही मुझे क्लास अप्लाई करनी पर अब मैं चाहता हूँ ये क्लास मैं यहाँ पर अप्लाई ना करूँ। मैं, मुझे ये क्लास जावास्क्रिप्ट के ज़रिए अप्लाई करनी और वो भी हम कर सकते हैं। किस तरह से? माई पी टैग डॉट अगर आप इधर डॉट करोगे तो ये देखो आपके पास सबके सब आगे।
नहीं खाना।
इनपुट मेथड्स यहाँ पे इस कनेक्टेड यहाँ पे आप, यहाँ पे आप क्लास भी ऐड कर सकते हो। यहाँ पे एक सेकंड यहाँ पे हमारे पास होता है ऐड एट्रीब्यूट का एक फ़ंक्शन होता है। ऐड एट्रीब्यूट ऐड नहीं सेट एट्रीब्यूट सॉरी हाँ सेट एट्रीब्यूट का एक फ़ंक्शन होता है। सेट एट्रीब्यूट के फ़ंक्शन में आप यहाँ पे एट्रीब्यूट का नाम दोगे, यहाँ पे मैंने बोला क्लास और सेट कर दो क्लास का नाम। क्लास और क्लास सेट कर दो, कौन सी क्लास? ये सेटिंग वाली क्लास। अब टेस्टिंग वाली क्लास।
टेस्टिंग वाली।
मैंने क्या बोला? मैंने कहा एट्रीब्यूट सेट कर दो, क्योंकि क्लास को हम क्लास का एक एट्रीब्यूट ही सेट कर रहे होते हैं ना हम यहाँ पे। क्लास का हम यहाँ पे क्या सेट कर रहे होते हैं? एक एट्रीब्यूट। तो अब वो एट्रीब्यूट मैं जावास्क्रिप्ट के ज़रिए सेट करवा रहा हूँ। मैं क्या कह रहा हूँ? सेट करो एट्रीब्यूट। वो मुझसे पूछेगा कौन सा एट्रीब्यूट? मैं कहूँगा क्लास का एट्रीब्यूट सेट करो। वो बोलेगा सही है, कौन सी क्लास सेट करूँ? मैंने बोला टेस्टिंग की क्लास सेट कर दो। अब अगर इसको रन करते हैं और अब अगर इधर मैं रन करता हूँ तो इधर देखो हमारे पास कौन सी क्लास अप्लाई हो रही है? टेस्टिंग की क्लास अप्लाई हो रही है। और जबकि ये क्लास मैंने यहाँ पर अप्लाई की है पी टैग के अंदर। Come on reply, P tag के अंदर ये क्लास अप्लाई किया है? नहीं की अप्लाई। तो हमने ये ये क्लास कौन अप्लाई कर रहा है? जावास्क्रिप्ट के ज़रिए डायनामिकली ये क्लास ऐड हो रही है। इसकी एक और एग्जांपल कर लेते हैं। लेट से मैं एक और क्लास बना देता हूँ, डॉट माई क्लास, और यहाँ पे मैं कलर दे देता हूँ, लेट से कलर ग्रीन, समझने के लिए ग्रीन कलर दे देता हूँ। और इनिशियली इनिशियली इस पी टैग के अंदर मैं क्लास रख देता हूँ ग्रीन। इनिशियली इस पी टैग के अंदर मैं क्लास रख देता हूँ माई क्लास, और इनिशियली एक टेक्स्ट लिख देता हूँ button is not pressed. अब अगर मैं इधर रन करके जाके चेक करूँगा तो देखो हमारे पास क्या मैसेज आ रहा है, ग्रीन, ग्रीन कलर में टेक्स्ट आ रहा है, कह रहा है कि button is not pressed, button press नहीं हुआ हुआ। और अब जैसे ही मैं बटन प्रेस करता हूँ, you have pressed a button, और क्लास भी चेंज हो गई हमारी। तो अब समझ में आ रहा है कि ये जो हमारे पास, अगर इसकी एक मैं लाइव एग्जांपल दूं तो अब समझ में आ रहा है ये हमारे पास किस तरह से काम करता है। जब मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो ये सारा का सारा स्क्रीन चेंज हो जाती है, या जब मैं यहाँ क्लिक करता हूँ तो ये सारी की सारी स्क्रीन चेंज हो रही है, और ये सारे के सारे यहाँ पे ये सारे क्लिक करने पे स्क्रीन चेंज हो रही है, किस तरह से चेंज हो रहा है। तो ये बैकएंड पर क्या हो रहा है?
सर ये अलग अलग टैग है, जैसे कि ये Aptech 219, ये पी हो गया, दूसरा है पी वन हो गया, तीसरा पी टू हो गया, इस तरीके से।
जी, ये इसी तरह से, ये तो, ये तो अब जाहिर सी बात है यहाँ पे ये बहुत सारा काम है, तो यहाँ पे हमारा तो बहुत सिंपल कोड है, हमारा तो बहुत एक लो लेवल पे सिंपलेस्ट कोड है। ये काम करने के लिए उनको हाई, अच्छा खासा हाई लेवल का कोड यूज करना पड़ा है, जि-, जिसको रि-, जो रिएक्ट के, जिसे हम रिएक्ट कहते हैं, उसके जरिए हुआ है, but at the end use JavaScript हुई है।
जापान।
और ये सारा काम हुआ किसके जरिए? जावास्क्रिप्ट के जरिए हुआ है।
जावास्क्रिप्ट।
अब समझ में आ रही है जावा, अब समझ में आ रहा है इंटरेक्शन क्या होती है, और ये इंटरेक्शन की जब मैं बात कर रहा होता हूँ तो ये क्या हो रहा होता है। और अगर यहाँ आप देखोगे तो ये हमारी सारी, अगर आप यहाँ पे डायनामिकली इन सबको चेंज होता देखोगे तो ये देखो यहाँ पे हमारा पी टैग है, पी टैग के अंदर कौन सी क्लास यूज हुई हुई है? माई क्लास। और टेक्स्ट क्या यूज हुआ हुआ है? बटन इज प्रेस्ड। अब जैसे ही मैं यहाँ पे ऑन क्लिक फंक्शन चलेगा, ऑन क्लिक इवेंट होगा, तो अब देखो क्लास चेंज हो गई और टेक्स्ट भी चेंज हो गया हमारा। अब कॉन्सेप्ट क्लियर है? अब ये अब समझ में आ गया?
Yes sir.
अब, अब, अब कुछ फील, अब कुछ फील हो रहा है कि जावास्क्रिप्ट किस लिए यूज होती है और जावास्क्रिप्ट के क्या फायदे।
Yes sir.